हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Legal Pedagogy. दोस्तों, बहुत बार मुझसे सवाल पूछा जा रहा है कि कौन-कौन सी स्टेट यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस अभी हैं जहां पर स्टूडेंट्स एडमिशन ले सकते हैं LLB के कोर्स में। तो इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं उन्हीं यूनिवर्सिटीज़ और उन्हीं कॉलेजेस की जहां पर LLB में एडमिशन लेना थोड़ा वर्थ इट है। एक और बात बताना चाहूँगा कि अभी किसी कंक्लूजन पे मत जाइए, ये मत सोचिए कि CUET में आपका एडमिशन नहीं होगा, क्योंकि अभी किसी को नहीं पता है कि क्या कट ऑफ रहने वाली है, आंसर की में क्या आने वाला है। तो अभी कोई भी कंक्लूजन ड्रॉ करना ठीक नहीं होगा। किसी से भी ये मत पूछिए कि कट ऑफ क्या रहने वाली है, क्योंकि अगर उन्हें इतना ही पता होता कि कट ऑफ क्या रहने वाली है तो वो अपना भी भविष्य अगले दिन का बता चुके होते। तो अभी कोई भी कुछ भी कट ऑफ प्रिडिक्टेड नहीं है, पर ये एक अच्छा ऑप्शन है कि आप एग्जाम फॉर्म्स भर दें इन सभी स्टेट यूनिवर्सिटीज़ के और कॉलेजेस के, एडमिशन एक जगह और सिक्योर कर लें और CUET के रिजल्ट आने का वेट करें। तो दोस्तों, पहली सबसे इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी है लखनऊ यूनिवर्सिटी। लखनऊ यूनिवर्सिटी के अभी फॉर्म्स ओपन है, अभी क्लोज नहीं हुए हैं, और मुझे स्टूडेंट्स ने रिव्यू दिया है वहाँ के कि यहाँ का 3 इयर्स LLB का जो प्रोग्राम है वो काफ़ी अच्छा है। उन्होंने बोला है 3 इयर्स LLB की जो फैकल्टी है और जो करिकुलम है वो काफ़ी अच्छा है, तो आप लखनऊ यूनिवर्सिटी को प्रेफरेंस दे सकते हैं अगर आप यूपी या बिहार से हैं। पर मैं ये नहीं बोलूँगा कि दिल्ली का बच्चा यहाँ से लखनऊ रहने लग जाए लखनऊ यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए, पर अगर आप यूपी या बिहार से हैं तो आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। अगली है दोस्तों, हरियाणा में एक यूनिवर्सिटी है रोहतक में, महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी। इससे एफिलिएटेड बहुत सारे कॉलेजेस भी हैं जो इसी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड हैं, तो आप इसका भी फॉर्म भर सकते हैं। इसकी डेट अभी है 16 तारीख तक डेट है लगभग इसकी, तो तब तक आप फॉर्म भर सकते हैं, पर लास्ट डेट का वेट ना करें। अगर आप हरियाणा से हैं, दिल्ली से हैं, एनसीआर से हैं, तो आप एमडीयू को कंसिडर कर सकते हो। ये स्टेट यूनिवर्सिटी है, लखनऊ यूनिवर्सिटी भी स्टेट यूनिवर्सिटी और ये भी स्टेट यूनिवर्सिटी है। इनकी फीस बहुत कम रहती है LLB कोर्स की, फीस ज़्यादा नहीं रहती है। एंट्रेंस होता है दोनों यूनिवर्सिटीज़ में, तो वो आपको क्रैक करना पड़ेगा, पर इतना टफ भी नहीं होता है। फिर आती है उत्तर प्रदेश के मेरठ में एक यूनिवर्सिटी स्थित है जिसका नाम है चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी। तो दोस्तों, इससे एफिलिएटेड बहुत सारे कॉलेजेस हैं, साहिबाबाद, गाजियाबाद, नोएडा में अलग अलग जगहों पर है, पूरे उत्तर प्रदेश में है। तो अगर आप फॉर्म भरना चाहें तो इसका भी फॉर्म भर सकते हैं और अगले साल CUET दे सकते हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं फिर से देना चाहता हूं, तो पहली बात तो ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर ये इस साल आपका सेकेंड अटेम्प्ट था तो आप एक और साल वेस्ट ना करें। पर अगर आपका ये पहला अटेम्प्ट था और आपका मन है कि मैं डीयू या बीएचयू में ही पढ़ना चाहता हूँ, तो आप कोई साधारण यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर लीजिए जहाँ की फीस काफ़ी कम रहे, उसके साथ साथ CUET की तैयारी करिए और नेक्स्ट ईयर दीजिए। पर इस साल एडमिशन कहीं ना कहीं सिक्योर ज़रूर कर लेना, साल वेस्ट मत करना। तो ये यूनिवर्सिटी है उत्तर प्रदेश में, इससे एफिलिएटेड बहुत सारे कॉलेजेस हैं। उन कॉलेजेस की भी फीस सेमेस्टर की अगर मैं बात करूं बीस हज़ार रुपये से लेके पच्चीस हज़ार रुपये सेमेस्टर तक रहती है, ठीक है, उनकी फीस इतनी रहती है। और सीसीएस यूनिवर्सिटी कैंपस में आप एडमिशन लोगे तो उसकी काफ़ी कम रहती है। उसके बाद अब आ जाते हैं प्राइवेट कॉलेजेस की। पर प्राइवेट कॉलेजेस पे आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस साल एनएलयू उड़ीसा ने भी 3 ईयर LLB प्रोग्राम के लिए अनाउंसमेंट किया है कि इस साल से 3 ईयर LLB में भी आपको एडमिशन मिलेगा वहां पर। पर कंडीशन क्या है कि वहां पे केवल 60 सीटें हैं, उसमें से आधी सीटें तो उड़ीसा के लिए ही रिजर्व्ड हैं। उसके साथ ही साथ किस बेसिस पर आपका एडमिशन होगा, ग्रेजुएशन के मार्क्स पे एडमिशन होगा। अब ये किसी को नहीं पता है कि कितने आपके ग्रेजुएशन में मार्क्स होने चाहिए तब आपको एनएलयू उड़ीसा में एडमिशन मिलेगा, क्योंकि वो तो तब पता लगेगा ना जब मेरिट लिस्ट बनेगी। अगर नाइन्टीज़ वाले ही सब होंगे तो नाइन्टीज़ वालों को मिलेगा, नाइन्टीज़ वाले सब नहीं होंगे तो एट्टीज़ वालों को मिलेगा, उस बेसिस पर रहने वाला है। फीस उसकी मुझे लगता है डेढ़ लाख रुपए से लेके दो लाख रुपए तक तो रहेगी, including hostel per year, per year की फीस है, ठीक है, इतनी तो लगभग इसकी फीस रहेगी। पर अच्छा ऑप्शन है, अप्लाई कर दीजिए। पंद्रह सौ रुपये फीस ले, ले रहे हैं लोग, पंद्रह सौ रुपये फीस ले रहे हैं। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आप चाहें तो कर सकते हैं। फिर बात करते हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की, तो सिम्बायोसिस लॉ स्कूल जो कि पुणे में स्थित है, अगर आप सदर्न स्टेट से आते हैं तो वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, पर इसके लिए आपको मोटा पैसा चाहिए। अगर आपके पास अच्छा खासा पैसा है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। अभी एप्लीकेशन फॉर्म खुला हुआ है, पहले एक एग्जाम होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा, सब कुछ ऑनलाइन ही होगा, घर बैठे ही हो जाएगा सब कुछ। फीस इसकी ढाई लाख रुपए के आसपास है, ठीक है, तो इसको आप कंसिडर कर सकते हैं। और ऐसी एक और यूनिवर्सिटी है जिंदल ग्लोबल, जो कि सोनीपत हरियाणा में है, उसकी फीस शायद पाँच छः लाख रुपए है साल। अगर आपके पास अच्छा खासा पैसा है भाई तो एडमिशन ले सकते हो वहाँ पर भी। वहाँ पर जो प्रोफेसर्स हैं, जो फैसिलिटीज़ हैं, वो काफ़ी हाई फाई और काफ़ी अच्छी है, ठीक है, पर फीस भी उसी हिसाब से, इतना पैसा है तो थोड़ा बहुत भाई हमें भी दान कर देना, ठीक है। फिर एक और कॉलेज आता है, सीसीएस यूनिवर्सिटी से ही एफिलिएटेड है, लॉयड लॉ कॉलेज। अच्छा कॉलेज है, अच्छी फैकल्टीज़ हैं, ये मेरा रिव्यू है स्टूडेंट्स ने जो मुझे दिया है। यहाँ के जो डायरेक्टर सर हैं मोहम्मद सालिम सर, काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव हैं। उन्होंने इस कॉलेज को मतलब आप मानिए काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस कराई है। इसका 5 ईयर बी एल एल बी का जब मैं देखता हूँ टीम्स को, तो इंटरनेशनल लेवल मूट कोर्ट्स में पार्टिसिपेट करती हैं, कॉम्पिटिशन जीतती हैं, तो आप इसको भी कंसिडर कर सकते हो। ऑल्दो यूनिवर्सिटी सीसीएस यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है, पर इस कॉलेज में जो फैसिलिटीज़ हैं, जो फैकल्टी है, वो काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव और अच्छी है। तो अभी एडमिशन ओपन है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। फीस इसकी स्टेट यूनिवर्सिटी जैसी तो नहीं है, इसकी भी ठीक ठाक फीस है, पर ये स्कॉलरशिप भी देते हैं आपके CUET के स्कोर पर।
अगला है एमिटी लॉ स्कूल नोएडा में। दोस्तों ये स्कूल आप जानते हैं, इस यूनिवर्सिटी के बारे में आप जानते हैं, नोएडा में स्थित है, तो आप इसको भी कंसिडर कर सकते हैं। पर मैं बोलूँगा कि अगर आप अपने पहले ये जो पाँच छः ऑप्शंस मैंने बताए हैं पहले उनको कंसिडर करिए और फिर लास्ट में देख लेना अगर आपको एमिटी में जाना है या नहीं जाना है। मेरी अपनी पर्सनल राय है, कोई भी बायस्ड ओपिनियन मैंने इस वीडियो में नहीं दिया है। आज एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड है सुप्रीम कोर्ट में, जिनका ऑफिस लाजपत नगर में है, मैं उनसे मिलने जा रहा हूँ। अभी नाम डिस्क्लोज नहीं कर रहा हूँ क्योंकि शायद वो नाम डिस्क्लोज करने पे कुछ ऐतराज़ न जता दें, उस वजह से अभी नाम नहीं डिस्क्लोज कर रहा हूँ। उनसे मिलने जा रहा हूँ, उनको इशू बताऊँगा, फिर वो क्या राय देते हैं कि कुछ फ़ायदा है पिटिशन फाइल करने का या नहीं है। और वो अगर बताते हैं कि उनकी कितनी फ़ीस है, अगर मैं अफोर्ड करने लायक हुआ तो फिर उनको बोलूँगा कि वो पिटिशन फाइल करें, जिससे कि आने वाला भविष्य बच्चों का बेहतर हो पाए। क्योंकि देखिए, जो गांव से बच्चा आता है, गांव में हमें पता है स्कूलों की क्या हालत है, और मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जब तक आपको कोई पढ़ाए ना ना आप किताब से नहीं समझ सकते। तो वहाँ पे बच्चों की मैथ्स भी वीक होती है, इंग्लिश भी वीक होती है, क्योंकि टीचर्स ही नहीं होते उस क्वालिटी के, तो उनको आपने बाहर वंचित ही कर दिया LLB करने से। तो ये फाइट पूरा प्रयास है मेरा, मैं तो अपना पूरा दिलो जान लगाऊंगा। आप लोग चाहें तो सपोर्ट कर सकते हैं, आप नहीं भी करेंगे तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी अगर आपको और कुछ राय चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। हर हर महादेव, राधे राधे।